बीटा, गामा। जैसे भुजा ए और बी के मध्य बनेगा गामा, भुजा बी और सी के मध्य बनेगा अल्फा, और भुजा ए और सी के मध्य बनेगा बीटा। ये होते हैं एकक कोष्टिका के पैरामीटर। आगे देखिए एकक कोष्टिकाओं के प्रकार। एकक कोष्टिकाएं हैं उनको दो भागों में बांटा गया है, आद्य एकक कोष्टिका या सरल एकक कोष्टिका। दूसरा जो प्रकार है केंद्रित एकक कोष्टिका। अब इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। पहला जो प्रकार है वो आद्य सरल एकक कोष्टिका। परिभाषा देखिए, अवयवी कण केवल एकक कोष्टिका के कोनों पर स्थित होते हैं तो उसे सरल एकक कोष्टिका कहते हैं। मान लो ये कोई घन है, इस घन की संरचना इस प्रकार की है। इसमें आप देखिए, इसमें जो ये अवयवी कण है वो एकक कोष्टिका के केवल और केवल कहाँ स्थित है, कोनों पर। मतलब ये जो कॉर्नर है, इन कॉर्नर के ऊपर, यहाँ इस कॉर्नर पर उपस्थित अवयवी कण कितना, एक। इस कॉर्नर पर उपस्थित अवयवी कण एक, फिर यहाँ उपस्थित एक, यहाँ उपस्थित एक, फिर यहाँ, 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 केवल और केवल कॉर्नर पर उपस्थित होने वाले अवयवी कण, उनको हम सरल एकक कोष्टिका कहते हैं। दूसरा जो प्रकार है वो है केंद्रित एकक कोष्टिका। नाम से पता चलेगा केंद्रित यानी केंद्र पर स्थित हो। और केंद्र पर भी किस प्रकार हो सकता है, देखो, जब एकक कोष्टिका में एक अथवा अधिक अवयवी कण कॉर्नर कोनों के अतिरिक्त अन्य स्थितियों पर उपस्थित होते हैं उसे केंद्रित एकक कोष्टिका कहते हैं। कहने का तात्पर्य क्या हो गया, अब ऊपर वाले में सरल एकक कोष्टिका में तो अवयवी कण केवल और केवल कॉर्नर पर स्थित थे। अब इस वाले केंद्रित एकक कोष्टिका में जो कण होंगे वो कहाँ हो सकते हैं, देखिए, जैसे हम एक घन बना लेते हैं, एक क्रिस्टल बना लेते हैं और उस क्रिस्टल में सरल एकक कोष्टिका को तो दर्शाएंगे ही दर्शाएंगे, साथ में केंद्रित एकक कोष्टिका को भी दर्शाएंगे। ये कॉर्नर पर स्थित अवयवी कण है।
इस प्रकार एक क्रिस्टल का निर्माण किया और ये जो कॉर्नर पर स्थित अवयवी कण हैं, इनको हम सरल एकक कोष्टिका के नाम से जानते हैं। अब सरल एकक कोष्टिका के अवयवी कण तो कॉर्नर पर हो गए, इनके अतिरिक्त एक या अधिक अवयवी कण केंद्र पे स्थित हो। अब केंद्र में क्या, एक तो इस क्रिस्टल के केंद्र पे स्थित हो सकता है, जिसको हम क्या कहेंगे, अंत केंद्रित एकक कोष्टिका। इसको हम बोलेंगे अंत केंद्रित एकक कोष्टिका। कॉर्नर के अतिरिक्त एक अवयवी कण क्रिस्टल के केंद्र में स्थित हो, उस प्रकार की एकक कोष्टिका अंत केंद्रित एकक कोष्टिका। इसी प्रकार हम दूसरा क्रिस्टल बनाएँ। ये एक हमने क्रिस्टल बनाया। इस क्रिस्टल में कॉर्नर पर तो होंगे ही होंगे, क्योंकि ये तो सा सरल या आद्य एकक कोष्टिका का प्रकार हो गया। ये कॉर्नर वाले हो गए। कॉर्नर के अतिरिक्त कहाँ हो सकते हैं? नंबर दो देखिए, केंद्र पहले वाला केंद्र पे था, पहले वाला केंद्र पे था। केंद्र के अलावा अब हम बनाएँगे फलक केंद्रित एकक कोष्टिका। फलक केंद्रित एकक कोष्टिका, फलक। अब देखो हम यहाँ फलक की बात कर लेंगे और फिर एकक कोष्टिका की बात करेंगे। फलक देखिए, इस वाली संरचना को, ये जो चार अवयवी कण जुड़कर इस प्रकार की संरचना बना रहे हैं ऊपर वाली, ये है एक फलक। ये जो संरचना है, चार अवयवी कण जुड़कर जो एक संरचना बना रहे हैं, जिसको हम ये कह सकते हैं कि एक फलक का निर्माण कर रहे हैं। तो देखो इसमें फलक कितने, एक ऊपर वाला, ये साइड का दो, ये इधर सामने साइड तीन, नीचे वाला चार, और एक पीछे वाला पाँच, और एक सामने की ओर का जो फलक है वो छः। तो फलक नाम से देखिए, फलक केंद्रित, जितने फलक हैं उन फलक के केंद्र में स्थित होना। जैसे मान लो दीवार, जैसे एक कमरे की बात करें, देखो क्रिस्टल है, क्रिस्टल को समझने के लिए हमें एक काल्पनिक तौर पर एक कमरे को मानना पड़ेगा। हम एक कमरे को, क्योंकि वो एक घनी संरचना है, हम उस कमरे को क्रिस्टल का रूप दे सकते हैं। अब उसमें जो आठ कॉर्नर होते हैं, उन आठ कॉर्नर पर स्थित अवयवीकरण है वो तो सरल एकक कोष्टिका का प्रकार है। उस कॉर्नर के मध्य, उस कमरे का जो मेन केंद्र का भाग है, बीच का भाग है, वहां कोई अवयवीकरण स्थित है तो वो किस प्रकार का हो गया, अंत केंद्रित हो गया। उसके बाद में उसकी जो दीवार है, चार छह दीवारें बनाई, मतलब ऐसे चार तो वैसे और एक ऊपर और एक नीचे। जैसे आमने साइड की जो दीवारें दो, फिर इधर सामने की दीवारें दो और ऊपर और नीचे करके कितने फलक हुए, छह फलक हुए। और छह फलक के केंद्र पर मध्य भाग में जो कोई भी अवयवीकरण स्थित होगा उसका नाम दिया है फलक केंद्रित। नंबर तीन देखिए, नंबर तीन के लिए फिर हम एक घनी संरचना की कल्पना करते हैं, एक क्रिस्टल का निर्माण करते हैं। यहाँ हम पढ़ेंगे नंबर तीन, अंतः, अंतः केंद्रित। एक तो अंतः है और एक है अंतः और अंतः एकक कोष्टिका। देखिए कैसे, अंतः का मतलब होगा, यहाँ बात करेंगे दो फलक की, और दो फलक भी कौन से होंगे, आमने सामने वाले फलक, या तो एक फलक ये और इसके सामने वाला फलक ये।
एक तो अवयवीकरण स्थित होगा यहाँ इसके केंद्र में, एक अवयवीकरण स्थित होगा इसके केंद्र में। कोई भी दो आमने सामने वाले फलक मान लेंगे, उन फलक के केंद्र में जो अवयवीकरण स्थित होगा उसी का प्रकार है अंत्य। अब किसी भी दो के हो सकता है, ऊपर नीचे वाले के हो सकता है, साइडों वाले के हो सकता है, आमने सामने वाले के हो सकता है। उस प्रकार की एकक कोष्ठिका है अंत केंद्रित एकक कोष्ठिका। तो देखिए यहाँ स्टार्टिंग में आ जाइए पुनः। आद्य एकक कोष्ठिका का प्रकार होगा केवल और केवल ये कहाँ पर स्थित होगी, अवयवीकरण है वो केवल और केवल कोनों पर स्थित होंगे और केंद्र।